जब कॉंग्रेस की सरकार थी गन्ने की एफारपी 210 प्रती क्विंटल थी 210 और आज 340 रुप्या प्रती क्विंटल करने का काम मोदी जी ने किया है एक कॉंग्रेस वाले 50-50 साल से 1370 को समाल पर बैठे दे मोदी जी ने दूसरी बार जब आपने प्रदान मंत्री बनाया दारा 370 को समाप करकर कश्मीर को भारत के साथ जोडने का काम किया पाकिस्तान के घर में घुसकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया यह जो गमंडिया घटबंदन है अखिले स्यादव जी की पार्टी कॉंग्रेस पार्टी एक कभी नहीं चाहते थे अयोद्या में राम मंदीर बने मेरे साथ बोलिये बारत मता की क्यूं भाई क्या हो गया जाट बेल्ट वालों की आवाज को मोदी जी को तिसरी बार प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है 400 पार करनी है या नहीं करनी है 14 की 14 सीटों पर सपा का सुपड़ा साप करना है या नहीं करना है तो ऐसी आवाज नहीं चलेगी आवाज मेरी बैट गई है आपकी कहा बैटी है मेरे साथ दोनों हाथ उड़ाईए सभी लोग अंतक उड़ाए हाथ विजाई के विश्वास की मुट्टी भीचे और प्रचन्द वाद से बोलिए बारत मता की बारत मता की आज भाई अब ज्यादा बोल नहीं पाएंगे आवाज बैठ गई थोड़ा कम बजना आज जाट बेल्ट में इतनी बड़ी संख्या में आए हुए भारतिय जन्ता पाटी और लोक दल के सभी समर्थक भाईयों बैनों माताओं को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करता हूँ सबसे पहले मैं इस भुमी पर आया हूँ जिस भुमी से चौदरी चरण सिंग ने किसानों के लिए देश भर के किसानों के लिए अपनी आवाज बुलन की थी चौदरी चरण सिंग को स्मर्णान जली देकर मेरी बात की मैं शुरुआत करना चाहता हूँ यहां के महान स्वातंत्र दा सेनानी सुंदलाल जी हर्दयाल जी बिसंबलाल जी सांतिनारायन जी को भी याद करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूँ भाई और बेनो यह जो चुनाव है यह चुनाव मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने का चुनाव है मुझे बताओ मोदी जी को हम तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाना चाहते है या नहीं चाहते है जोर से बोलो चाहते है या नहीं चाहते है मोदी जी ने गरीबों के उठान के लिए किसानों के उत्थान के लिए देर सारे काम किये मोदी जी ने गूड और गन्ने के इस ख्षेत्रक के अंदर गन्ने के लिए राश्ट्रियन निती बनाकर देर सारे बदलाव किये बाई और वेनो आप याद करिये जब कॉंग्रेस की सरकार थी गन्ने की एफारपी 210 प्रती क्विंटल थी 210 और आज 340 रूपया प्रती क्विंटल करने का काम मोदी जी ने किया है और भुक्तान की जहां तक बात है 95 से 17 में एवरेज भुक्तान 23,000 करोड होता था आज 2,50,000 करोड रूपया गन्ने का भुक्तान करने का काम भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है इसके साथ चिनी मिले बसपा के सासन में 19 चिनी मिले बंदुई अखिलेश के सासन में 10 मिले बंदुई और भाजपा के सासन में 20 से अधिक चिनी मिलो को सुरू किया गया और पांच नहीं चीनी मिले आज नहीं बनाने का काम हुआ है और हमने इथेनोल की पॉलिसी लाकर पहले 2014-15 में इथेनोल पेट्रोल में मिलाया नहीं जाता था आज 154 करोड लिटर इथेनोल मिलाया जाता है जिससे घंणा किसान की आएको बढ़ाने का काम हुआ है भाई और बेनो बैट जाओ बैट जाओ बैट जाओ कुछ नहीं है बैट जाए जिरा बैट जाए सब भाई और बेनो मुझे बताओ एक कस्मीर जो है हमारा है या नहीं है जोड जे बुलो कस्मीर हमारा है या नहीं है धारा 370 अटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए दि एक कॉंग्रेस वाले 50-50 साल से धारा 370 को समाल पर बेठे थे मोदी जी ने दूसरी बार जब आपने प्रदान मंत्री बनाया धारा 370 को समाप्ट करकर कश्मीर को भारत के साथ जोडने का काम किया भाय और बेनो नरेंद्रमोदी जी ने कस्मीर में से आतंकवात को समाप्ट करने का काम किया है और एर श्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुश कर आतंकवातियों का सफाया करने का काम नरे इंद्रमोदी जी ने किया है भाई और बेनों यह जो गमंडिया गटबंदन है अखिले स्यादव जी की पार्टी कॉंग्रेस पार्टी एक कभी नहीं चाहते थे अयोध्या में राम मंदीर बने मुझे बताओ अयोध्या में राम मंदीर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोड़ जे बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था एक कॉंग्रेस पार्टी ने सतर साल जक राम जन्व भूमी के मुद्दे को अटका कर रखा लटका कर रखा भटका कर रखा मोदी जी ने केश भी जिता भूमी पुजन भी किया और 22 जन्वरी को रामलल्ला की प्राण प्रतिष्टा भी कर दी मोदी जी ने देश को सुरक्सीत किया है मोदी जी ने देश को सम्रूत किया है मोदी जी ने MSP पर आजादी के पाद सबसे ज्यादा खरीदी करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है भाई और बेनो आज मैं पस्चिमी उत्तरप्रदेश में आया हूँ 2014 में मैं भाजपा का प्रभारी था मैं यह आया था कहराना से मुझबपर नगर से सहरानपूर से पलायन चालू हो गया है यहाँ पर कोई सुरक्सित नहीं है आपने 2017 में भाजपा की सरकार बनाई योगी सरकार ने यहाँ पर गुंडों का आतांक बन करकर यहाँ पलायन रोका है और लोगों को सुरक्सित किया है और इसके साथ साथ अब निर्दोस नागरिकों की जगे अब उत्तरप्रदेश से गुंडे पलायन करने लगे है इस प्रकार की स्थिती उत्तरप्रदेश में बनाने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की योगी आदित्यनाज की सरकार ने किया है भाई और बेनो ये चुनाव में जो घमंड या गठबंदन इकटा हुआ है बारा लाग करोड के गपले घोटाले ब्रस्टाचार करने वाले लोग इकटा हुए है मैं आपको बताना चाहता हूँ मोदी जी चोधरी चरण सिंधी के गवरव समारों में आये उस दिन उन्होंने ब्रस्टाचारी पचाओ रेली बनाई और वो रेली में ब्रस्टाचारियों को संरक्संद देने की बात करी मैं आज इस मन से समगर उत्तरपदेश की जंता को कहना हूँ 2014 में मोदी जी ने कहा था जिनोंने ब्रस्टाचार करा है वो जेल में जाएंगे और 2024 में भी कह रहे है जिसने ब्रस्टाचार किया है वो जेल की सलाखों के पीछे चले जाएंगे मुझे पताओ जिनोंने 12 लाग करोड उपय का फ्रस्टाचार किया उनको जेल में डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए जोड से बोलो डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए भाई और बेनो उनका मकसद परिवार के लोगों को मुख्यमंत्री प्रदान मंत्री बनाना है मोदी जी का मकसद देश के किसान गरीब मजबूत गलीत और आदिवासी को मजबूत बना कर अपने पैर पर खड़ा रहना है आज मुझे अंत में इतना बताईए संजीव बालियान को प्रचंद बहुमत से जिताएंगे क्या अरे जोड से बोलो जिताएंगे बालियान आगे आओ आप जरा संजीव बालियान ने मंत्री रहते हुए पस्ची मुत्तप्देश के लिए बड़ा काम किया है संजीव बालियान को प्रचंद बहुमत से जिताएंगे चोदा की चोदा सिदे मोदी जी की जोली में डालेंगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाएंगे 400 पार करेंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ विजाई के विश्वास की मुठी बिचे और प्रचंद रवाद से बोलिए भारत मता की बारत मता की वन दे जै स्री राम जै जै स्री राम आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद